Hello friends, welcome to Ehsas Hamare channel. Friends, आज की रेसिपी है moong दाल का स्प्राउट बनाना। तो ये जो moong की दाल है, ये साबुत moong है। इसे हमने धुल के भिगो दिया था साफ करके, तो उसके बाद हमने इसका सारा पानी निकाल दिया था। फिर ये दो तीन दिन में इस तरह के अंकुर निकल आए हैं। अब इस moong का प्रयोग आप चाहे सैलेड के रूप में करें, जिसमें आप हरे बंधे, प्याज, टमाटर, मटर, beens, मूंगफली आदि डाल के आप चाहे इसका सलाद बनाएं। और मान लीजिए किसी को ये कच्ची चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं, नहीं अच्छी लगती हैं या उनकी तबीयत इससे बिगड़ जाती है, तो आप इसका स्प्राउट बना सकते हैं, जो बहुत ही आसान है। ये देखिए फ्रेंड्स, कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है। इसके लिए हमारे पास ये नमक है और आधी चम्मच से भी कम काली मिर्च है। सो ये दोनों हम इसमें डाल देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, डाल के तुरंत ही आप डाल। ये देखिए फ्रेंड्स, इसे लो टू मीडियम पे हमने पका लिया है। तो ये स्प्राउट बन के रेडी हो चुका है पाँच मिनट में। और ये देखिए, आप इसकी प्लेटिंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये स्प्राउट रेडी हो चुका है, आपने इसकी प्लेटिंग भी कर दी है। सो आप चाहें तो इसमें धनिया डालें या अवॉइड करें। इसे चाय से नाश्ते के रूप में ले सकते हैं या आप ऐसे भी खा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आगे के लेटेस्ट वीडियो ऐसे ही देखते रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फेसबुक पे हमारा पेज है एहसास हमारे, उसे ज़रूर लाइक कीजिएगा। Thank you friends and bye bye, take care.